नमस्ते, हेलो एवरीवन। आज मैं आपके लिए ला रही हूँ एक बहुत ही healthy और जल्दी बनने वाला आंवले का अचार, जो कि बस पाँच मिनट के अंदर आपके लिए तैयार हो जाएगा। ये बहुत ही healthy होता है, बहुत ही tasty भी होता है। इसमें स्पाइसी, टैंगी, खट्टापन, मिर्च दोनों फ्लेवर होते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Welcome to tummy world. ये है मेरे पास पंद्रह से सोलह आंवले, फिफ्टीन टू सिक्सटीन gooseberries. मैंने इनको अच्छे से वॉश कर लिया है और एक टॉवल पेपर पे ड्राई कर दिया। फिर ये चार से पाँच मेरे पास कटी हुई हरी मिर्च हैं। अब मैंने एक पैन में तीन चम्मच सरसों का तेल लेंगे। जब ये तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें एक चौथाई चम्मच हमने हींग डाली है, एक बड़ी चम्मच सौंफ के दाने हैं और एक बड़ी चम्मच मेथी दाना है। इसको हम थोड़ी देर स्टिर करेंगे फ्यू सेकंड्स के लिए। जब ये थोड़ा सा भुन जाएगा, तड़कने लगेगा, तो इसमें हम अपने दो से तीन हमने खड़ी लाल मिर्च डाली है। ये ऑप्शनल है, जस्ट फ्लेवर के लिए हम डाल रहे हैं। थोड़ा सा इसको हम फ्राई करेंगे। उसके बाद हमने अपनी कटी हुई हरी मिर्च डाल दी है। इनको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। इसमें हमने कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला है आधी चम्मच, ये कलर के लिए डाला है मैंने, और यहाँ पर चौथाई चम्मच मैंने हल्दी डाली है। तो बस अब हमने अपने सारे आंवले जो हैं वो कढ़ाई में रख दिए हैं। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम करीब आधी चम्मच नमक डालेंगे और अच्छे से मिक्स करके फिर इसको हम ढक के रख देंगे और करीब पाँच से छः मिनट तक मीडियम गैस पे हम इसको पकने देंगे। अब पाँच मिनट हो गए हैं। पाँच मिनट के बाद हमने चेक किया, हमारे आंवले पक चुके हैं। आप ऐसे चाकू या ऐसे नेल घुसा के देख सकते हैं, तो देखिए अंदर दब रहे हैं। तो बस हमारे आंवला बिल्कुल तैयार हो चुका है। अगर आपको लगता है आपका नहीं हुआ तो आप इसे एक से दो मिनट और इसे पका सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आधा चम्मच हमने यहाँ पे नींबू का रस डाला है। अगर आप चाहें तो खटाई भी यूज़ करते हैं, कर सकते हैं। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा आंवले का अचार बिल्कुल तैयार है। अब जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसको आप एक जार में अच्छे से भर के रख दीजिए। और ये अचार बहुत दिन तक चलता है आपका। और इसमें जो भी ये मसाला है ना, आप अच्छे से ऊपर तक इसके डाल दीजिए और आप बीच बीच में इसको शेक कर सकते हैं जार को, जिससे कि ये मसाला अंदर तक इसमें जाता रहेगा। लेकिन ये अचार बहुत tasty बना है, बहुत ही खट्टा भी है, स्पाइसी फ्लेवर भी है, थोड़ा सा तीखा भी है। आपको ये अचार ज़रूर पसंद आएगा। आप इसे पूड़ी, परांठा, चपाती जिसके साथ चाहते हैं उसके साथ आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया हो। बच्चों के लिए भी ये अचार बहुत tasty है, जिन बच्चों को अचार खाना पसंद होता है। तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा my channel. Thank you for watching this.